आपका सेकंड क्लास क्लियर है। आप सबको यहाँ पर मॉक टेस्ट के अलावा और भी क्या क्या चीज़ें मिलती हैं आप सबसे
जी सर, सेकंड क्लास मैंने करी है, सारे exam.
Good evening, good evening all of you, good evening and नमस्कार, जय श्री राम, हरिओम हरिओम। तो बताओ, लास्ट क्लास में हमने क्या पढ़ा था? कंटिन्यूअस रैंडम वेरिएबल स्टार्ट कर दिए थे, यस या नो बताओ। उसके कुछ एग्जांपल्स भी किए थे, है ना। चलिए तो आज उसी को आगे बढ़ाते हैं कंटिन्यू, ठीक है। तो कंटिन्यूअस रैंडम वेरिएबल के आगे का आज देखते हैं, फिर उसके बाद देखते हैं और कौन-कौन से टॉपिक्स फिर हो पाते हैं, ठीक है। Very good. Probability density function start हुआ था, ओके ठीक है। चलिए अगर मैं एक क्वेश्चन दे दूं कि चलिए क्वेश्चन से शुरुआत करते हैं, प्रीवियस क्लास का रिवीजन इसी से ही हो जाएगा, ठीक है। Question number one, find a random variable यहाँ पर जो है, ठीक है, if x is a continuous random variable, कोई कंटिन्यूअस रैंडम वेरिएबल है, ठीक है, उसके साथ साथ वो रहे जिसकी डेंसिटी फंक्शन गिवन है, ठीक है, एंड डेंसिटी फंक्शन, कभी भी जब डेंसिटी फंक्शन गिवन है समझ लो वो कंटिन्यूअस रैंडम वेरिएबल है, ठीक है। डेंसिटी फंक्शन, डेंसिटी फंक्शन जो है बताया था स्मॉल एफ एक्स के फॉर्म में रहता है, स्मॉल एफ एक्स बराबर दिया हुआ है वन बाई फोर और रेंज दिया हुआ है माइनस दो से less than x less than two, ठीक है। एक्स, एक्स की वैल्यू जो है माइनस टू से लेके टू तक की वैल्यू, एफ एक्स की वैल्यू कितनी है वन बाई फोर है। आपको फाइंड करना है, फाइंड करना है क्या क्या चीजें, फाइंड पहला probability फाइंड कीजिए। फाइंड क्या, probability फाइंड करनी है जिसमें क्या दिया हुआ है कि x का जो मॉडुलस है वो बोलता है ग्रेटर देन वन हो, यानी उनकी probability फाइंड के लिए कीजिए जिनकी जिनकी मॉडुलस वैल्यू कैसी होती है वन से ग्रेटर देन, उनकी probability बतानी है, ठीक है। सेकंड आपको बताना है probability फाइंड करना है two x plus three, two x यहाँ पर मॉड एक्स होगा, capital X, two x plus three, इसकी probability बतानी है। टू एक्स प्लस थ्री का मान लेस देन होना चाहिए वन से। ये क्या कोई बच्चा ट्राई कर सकता है? बोलो, क्या कोई सॉल्व कर सकते हो कि किस तरह से इसको सॉल्व किया जाएगा? आपको x जो है कंटिन्यूअस रैंडम वेरिएबल गिवन है, सबसे पहली बात, ठीक है। कंटिन्यूअस रैंडम वेरिएबल देने के बाद इसमें जो है क्या चीजें मेंशन कर दिया है, देखो यहाँ पर क्या लग रहा है कि fx की वैल्यू जो ये जो है probability डेंसिटी फंक्शन बोलते हैं इसको। जब भी कंटिन्यूअस रैंडम वेरिएबल होता है तो उसके लिए जो फंक्शन probability निकलती है उसको हम डेंसिटी फंक्शन बोलते हैं, और वो वैल्यू है वन बाई फोर है। कहाँ से कहाँ तक के लिए, माइनस टू से लेके टू तक के लिए, ठीक है। यानी कि आपका रेंज कैसा डिसाइड है, वो जो है माइनस टू से लेके प्लस टू तक के रेंज में। इन सब के लिए आंसर कितना है बताओ, सारे के लिए आंसर है वन बाई फोर है। तो आपसे पूछ रहा है उनकी probability बताइए जिनकी मॉडुलस वैल्यू वन से ग्रेटर देन होती है। तो अगर मैं आपसे बोलूँ वन से ग्रेटर देन किसकी होती है, वन से ग्रेटर देन किसकी probability होती है, तो आप अगर इसका ग्राफ बना सकते हैं तो आपको क्लियरली समझ में आ जाएगा। यहाँ कहीं माइनस दो है, यहाँ कहीं माइनस वन है, यहाँ कहीं जीरो है, कहीं वन है, फिर टू होता है, यही होता है। अगर आप अच्छे से देखो जिसका मॉडुलस वैल्यू वन से ग्रेटर देन होता है, तो वन से ग्रेटर देन कौन होता है? अगर मैं अगर कलर चेंज करके दिखाऊं तो आपको समझ में आ रहा होगा ये वाला एरिया देखो अच्छे से, वन से बड़ा कुछ भी ले लो, इसका मॉडुलस वैल्यू वन से बड़ा ही आता है, और माइनस वन से इधर मॉडुलस वैल्यू इसकी भी ग्रेटर देन आएगी। आएगी यस या नो, जल्दी बताओ, समझ में आ रहा है? वन से बड़ा, लाइक 1.2 का मॉड वन से बड़ा है, 1.3 का भी मॉड वन से बड़ा है, कहाँ तक का रेंज है, टू तक का, तो टू तक के सभी वैल्यू का रेंज का मॉडुलस वैल्यू ग्रेटर देन वन से बड़ा ही होता है। दूसरा, अगर आप निगेटिव में भी डालते हो minus one point two, minus one point three की मॉडुलस वैल्यू वन, वन पॉइंट थ्री ही आएगी, जो कि ग्रेटर देन हो जाती है। यानी कि इतने से और इतने रेंज के लिए आपको क्या बताना है, probability बतानी है। समझ गए? तो इसको बनाने के वैसे दो तरीके हैं, दोनों मेथड आपको सिखा दूंगा, ठीक है। पहला मेथड क्या है, आओ देखते हैं। फर्स्ट मेथड, पहला फाइंड करने के लिए फर्स्ट मेथड, इस टाइप के क्वेश्चन को कैसे हल करते हैं वो चीजें समझिए। फर्स्ट मेथड ये होता है कि इनका और इनका probability निकाल लो, यानी कि आपको क्या बोला है, probability फाइंड करनी है मॉडुलस ऑफ एक्स की वैल्यू ग्रेटर देन वन, तो वो कहीं ना कहीं probability ऑफ किसकी किसकी वैल्यू निकालनी चाहिए, probability ऑफ कैपिटल एक्स, उन एक्स की वैल्यू डालो जिसका रेंज कैसा होता है बताओ, कैपिटल एक्स का रेंज माइनस दो से लेके दो से बड़ा, माइनस दो से बड़ा और माइनस वन से छोटा, इनका probability निकालना है, ठीक है। और प्लस करके किसका निकालना है, probability ऑफ एक्स, वो एक्स होगा जिसकी वन से क्या हो, वन से बड़ा और वन दो से छोटा, ये वन से बड़ा होना चाहिए, दो से छोटा। इनका हमारे रेंज में याद आ रहा है, इसका मतलब वो घूम फिर के ये बोलना चाह रहा है चुपचाप आप माइनस दो से लेके कहाँ तक के, माइनस वन तक के लिए इंटीग्रेशन कर दो एफ एक्स का इंटू डी एक्स प्लस एक बार किसका कट कर दो वन से लेके दो तक का F x into D x. दोनों के केस में आंसर जो है क्या दे रहा है, दोनों का आंसर जो है वन बाई मॉड वन से ग्रेटर देन आएगा। तो ओवरऑल इसका क्या कर सकते हैं हम लोग, एफ एक्स की वैल्यू कितनी है वन बाई फोर जो कि कांस्टेंट है, वन बाई फोर बाहर हो जाएगा, बचेगा वन, वन का इंटीग्रेशन, वन का इंटीग्रेशन बच्चों एक्स होता है, कितना एक्स, तो माइनस दो से लेके माइनस वन है, यहाँ भी वन बाई फोर आ जाएगा, कांस्टेंट बचेगा वन, वन का इंटीग्रेशन एक्स होता है तो एक्स लिखेंगे, लिमिट क्या है वन से लेके फोर टू है। अब, अब लिमिट कैसे डालते हैं, पहले एक्स के रिप्लेस पे अपर लिमिट, फिर माइनस लिख के फिर एक्स की जगह लोअर लिमिट डाली जाती है, ठीक है। जिनको इंटीग्रेशन नहीं समझ में आता है वो यहाँ समझेंगे। एक्स के रिप्लेस पे आपको माइनस वन डालना है, फिर माइनस लगा के फिर एक्स की जगह माइनस का टू लिखना है, इसको बोलते हैं upper limit minus lower limit, ठीक है। प्लस वन बाई फोर, यहाँ पर भी कितना आएगा टू, फिर minus one, upper limit two है, लोअर लिमिट वन है। ये देने वाला है वन बाई फोर, ये कितना हो गया माइनस वन और ये प्लस टू हो गया, तो माइनस वन प्लस टू, ये माइनस वन प्लस टू बन गया, माइनस ये कितना होने गया वन बाई फोर, ये कितना हो गया दो में से एक गया एक हो गया, ये कितना आएगा दो में से एक गया एक हो गया, तो ये भी one by four plus one by four overall हो गया two by four, two by four मतलब वन बाई टू आ गया इसका आंसर। इसका आंसर कितना आ गया वन बाई टू आ गया, वेरी गुड। क्या यही एक मेथड है? नहीं, बिल्कुल नहीं, इसके अलावा एक और भी मेथड है, आइए उसको समझते हैं। क्योंकि हमको बोला था probability उसकी वैल्यू कैलकुलेट की जिसकी मॉडुलस वैल्यू ग्रेटर देन होती है वन से, तो क्यों ना हम उसको ऐसा लिख सकते हैं, उनकी probability फाइंड कर सकते हैं जिनकी वन माइनस कर सकते हैं, हमको पता है सबकी probability वन ही होती है, तो वन माइनस कर दो उनकी probability जिनकी मॉडुलस वैल्यू वन से छोटी होती है, अपोजिट उसका कॉम्प्लीमेंट बोल रहा है भाई। एक्स का मॉडल जिसका वन से बड़ा होता है तो इसका कॉम्प्लीमेंट क्या होता है, वन माइनस एक्स का मान वन से छोटा बना दो, ऐसे भी बना सकते हो।
हाँ ठीक है, उसको एक बार और रिपीट कर देता हूँ। अभी ये चीज़ समझिए, अगर मैं बोल रहा हूँ जिसका आंसर वन से बड़ा आ रहा है तो इसका कॉम्प्लीमेंट क्या होगा, वन माइनस एक्स से छोटा, ठीक है, वन माइनस इसका कॉम्प्लीमेंट, तो इसका कॉम्प्लीमेंट क्या होता है, एक्स से छोटा, वन से बड़ा था तो वन से छोटा हो जाएगा, तो वन माइनस करना पड़ेगा। और वन माइनस इसकी वैल्यू माइनस कहाँ से कितने पे रेंज पे ये छोटी वैल्यू देगी, वन से छोटा किसका किसका होता है, तो आप इस ग्राफ से समझ सकते हो मॉडुलस वैल्यू माइनस वन से लेके वन के बीच का आंसर क्या होता है, मॉडुलस वैल्यू वन से लेस देन होती है, माइनस वन से लेके वन तक का, ठीक है। मॉडुलस वैल्यू कितनी होती है, ये जो है माइनस वन से लेके मॉडुलस किसका किसका माइनस वन से छोटा आएगा, आप इसको ऐसे लिख सकते हो, एक्स का मान अगर हम माइनस वन से लेके वन के बीच का डालेंगे इसका मॉडुलस वैल्यू वन से छोटी आएगी। लाइक जीरो पॉइंट वन का मॉड कितना होता है तो जीरो पॉइंट वन ही होता है, जो कि क्या होता है लेस देन होता है वन से। तो ऐसे तो माइनस वन से लेके वन के बीच का कोई भी नंबर डालोगे उसकी मॉडुलस वैल्यू वन से छोटी ही आती है। इसका मतलब होता है माइनस वन से लेके वन तक f x into d x करनी है। यहाँ पर आएगा आपको समझ में आ जाएगा माइनस वन से वन और यहाँ पर वन बाई फोर डालना है, एफ एक्स की वैल्यू गिवन है इसलिए ये आ जाएगा। उसके बाद क्या करना है, उसके बाद ये एक चीजें करनी है कि भाई अगर मैं यहाँ से वन अपने जगह लिखूं, माइनस वन बाई फोर बाहर हो जाएगा। अब बताओ यहाँ क्या बचेगा, वन। वन का इंटीग्रेशन कितना होता है बच्चों, वन का इंटीग्रेशन जो है एक्स होता है। यहाँ क्या बन जाएगा, सिर्फ एक्स आ जाएगा। लिमिट क्या है, माइनस वन अपर लिमिट है, अपर लिमिट वन है, लोअर लिमिट माइनस वन है। One minus one by four अपने जगह रहेगा। इसमें क्या होता है, एक्स के जगह अपर लिमिट वन डाला, माइनस लगाया, लोअर लिमिट एक्स के जगह माइनस वन डालना है। ये ये कितना आने वाला है, one minus one by four into ये माइनस वन और ये वन माइनस वन आके प्लस टू हो जाएगा, तो ये जो है दो हो जाएगा। ये कहीं ना कहीं टू वन जा टू, टू टू जा कट जाएगा, तो one minus one by two मतलब वन बाई टू ही होता है, ठीक है। One minus one by two कितना होता है, one minus one by two करोगे तो ये जो है वन बाई टू मिल जाता है। क्या सबको समझ में आ गया? हमको इसका मतलब क्या होता है, इक्वल नहीं साइन है, इक्वल साइन नहीं है भाई, इक्वल नहीं लेना है अपने को, वन से हमको वन लेना ही नहीं है ना, बात समझ रहे हो। जब इक्वल होता है तब के केस में, जैसे अगर मैं बोलूं माइनस वन का मॉड कितना होता है तो आप बोलोगे सर माइनस वन का मॉड भी वन होता है, ठीक है। वन का मॉड कितना होता है, वन होता है, लेकिन इनके बीच के नंबर, इनके बीच के नंबर कितने होते हैं, इनके बीच का मतलब अगर मैं माइनस वन से छोटा, माइनस वन से छोटा कौन होता है बोलो, minus zero point nine, Minus zero point eight, minus zero point seven, इस टाइप के नंबर होते हैं। इन सब का मोड कितना आने वाला है, इन सब का मोड वही वन से छोटा ही आएगा, जीरो पॉइंट नाइन जो कि वन से छोटा है, zero point eight, zero point seven, like इस तरह से बढ़ते जाएगा। अगर जीरो से बड़ा भी लेते हो, zero point two, zero point three, zero point four, इन सब का मोड भी क्या होता है, वन से छोटा ही है। क्यों? क्योंकि ये तो वन से खुद से छोटे हैं। बात आई समझ में? तो हमको माइनस वन और ये है माइनस वन और ये है वन, ये नहीं लेना है, इनके बीच के नंबर लेने हैं, माइनस वन और वन के बीच का नंबर। तो माइनस वन और वन के बीच के नंबर को ही तो ये बोलते हैं माइनस वन टू वन बोलते हैं। इसमें इस इंटीग्रेशन में इक्वल नहीं है, इसका मतलब यही होता है, इक्वल भी रहेगा तो भी इंटीग्रेशन यही डालते हैं, ठीक है। बट क्वेश्चन में जो है क्या लिखा हुआ है यहाँ पर, इक्वल साइन नहीं दिया हुआ है, ठीक है। इक्वल नहीं देने का मतलब उनको वन और माइनस वन लेना भी नहीं है। क्लियर है? अब इसमें क्या है, कई लोग को ये भी नहीं समझ में आया, यहाँ पर समझ लो, ये बोलता है मॉड एक्स का मान वन से बड़ा बोला था, ठीक है। तो मॉड एक्स का मान वन से बड़ा कब कब आता है ये बताओ भाई। वन से बड़ा मॉडुलस वैल्यू वन से बड़ी कब कब मिलती है, वन से बड़ी कब मिलेगी? आपको खुद से थोड़ा सा लॉजिक लगाओगे तो समझ में आ जाएगा ग्राफिकल से। ये आपका कौन है बोलो, आपका रेंज तो माइनस दो से लेके दो के बीच में दिया है, इसके बीच में कहीं माइनस वन आता है, फिर जीरो आता है, फिर वन आता है। तो मैं बोल रहा हूँ वन से बड़ा कब आएगा, वन से इसके बीच का कोई भी नंबर डाल दो, सारे वन से छोटे आएंगे। इधर का नहीं लगता, अगर मैं इधर आऊंगा तो कितना आएगा, minus one point two, minus one point three, minus one point four, like ऐसे नंबर हैं, है ना। तो इनका मोड कितना आएगा, वन पॉइंट फोर ही तो आएगा। इसका मोड कितना आने वाला है, वन पॉइंट थ्री आएगा। ये वन से बड़ा नहीं लग रहा है, ये भी वन से बड़ा नहीं है। तो इस रेंज, इस घर में इस नंबर, इधर के नंबर का उठाते उसका मोड वन से बड़ा आ जाएगा, इधर के नंबर का लोगे वन से छोटा आएगा, इधर का लोगे तो वन से बड़ा आ जाएगा। बात आई समझ में? बोलो। तो वो चीजें लेने के लिए हमको रेंज देखना है। तो क्या किया हूं मैं यहाँ पर, क्या किया हूं, जैसे पहला वाला केस क्या किया था, तो माइनस दो से लेके माइनस वन के बीच का निकाला और वन से लेके दो के बीच का निकाला, बीच का छोड़ दिया था, तो ये बीच का छोड़ दिया। तो ये ये एक तरीका ये हो गया। दूसरा मेथड ये होता है, एक काम करो बस इसको नहीं लेना है, बोला इसको नहीं लेना है, तो इसको हमने क्या किया, वन से बड़ा बोला है, वन से बड़ा, तो इसका ये है वन से बड़े वाले, तो इनका कॉम्प्लीमेंट कौन होता है, ये होता है, तो हमको ये ले सकते हैं। कॉम्प्लीमेंट समझते हो? कॉम्प्लीमेंट मतलब वो चीजें नहीं होनी चाहिए। जैसे इस घर में अगर इतने पूरे, मैं बोलूं इतने पूरे जो है लड़के हैं, बॉयज हैं, तो लड़कियां कितनी होगी भाई, ये वाले पूरे होंगे, इसका कॉम्प्लीमेंट। ये अगर बॉयज हैं तो ये गर्ल्स लोग हैं, बात समझ में आई? तो कॉम्प्लीमेंट समझना सीखो कि कॉम्प्लीमेंट क्या होता है। तो कॉम्प्लीमेंट, इस लाइन का कॉम्प्लीमेंट क्या है, यहाँ माइनस दो है, यहाँ माइनस वन है, यहाँ पर वन है, यहाँ पर दो है। अगर मैं बोल रहा हूँ इसका कॉम्प्लीमेंट कौन होगा, सॉरी इसका कॉम्प्लीमेंट कौन है, ये दोनों का कॉम्प्लीमेंट कौन है, ये ये ना पूरा ना लेके ये वाला एरिया, ये इसका, इन दोनों का ये कॉम्प्लीमेंट है, क्योंकि ये और ये तो कौन है, वन से बड़े वाले हैं, तो वन से छोटे वाले कौन है, ये वाले एरिया। तो वन से छोटे का हम क्या कर सकते हैं, वन से छोटे का फिर इंटीग्रेशन। तो दो मेथड, एक कॉम्प्लीमेंट मेथड से और या तो फिर सेपरेटली अलग अलग निकाल लो, कोई दिक्कत नहीं है। तो अलग अलग भी कर सकते हो या तो इसका कॉम्प्लीमेंट, कॉम्प्लीमेंट कैसे करते हैं, ये ये probability है, ये हमको तो पड़ता है ना, ये वाला पढ़ के आना है, एक ही probability और एक ही कॉम्प्लीमेंट की probability कितनी होती है, वन होती है। तो अगर ये वन से बड़ा वाला है तो ये कौन होगा, वन से छोटा वाला होगा। तो इसकी probability को निकालना हो तो क्या कर सकते हो, वन माइनस इसको लिख दो, और इसका मीनिंग क्या होता है, वन से छोटा, ये वन से छोटा वाला हो जाएगा। समझ में आ गया? चलिए और किसी को डाउट, और किसी को डाउट तो नहीं है? ये सारी चीजें समझ में आ गई, तो ये दोनों केस में ये चीजें निकल जाएगी, ठीक है। अब बताओ, एक दूसरा क्वेश्चन और दिया था मैंने, वहां पर बोला था कि टू एक्स प्लस थ्री का मान वन से छोटा होना चाहिए, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करने का एक ही मेथड है। वहां पर क्या था, सेकंड क्वेश्चन क्या है कि probability उनकी फाइंड करनी है जिसकी वैल्यू टू एक्स प्लस थ्री करने पर वन से छोटा है। कोई दिक्कत नहीं, यहाँ से एक्स की वैल्यू निकालो, पता चल जाएगा, जितनी एक्स की वैल्यू होगी वही इसका आंसर देगा, ठीक है। तो एक्स का मान निकालना है तो क्या कर सकते हैं भाई, इसको हम एक्चुअल में इसको ऐसे सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। probability बतानी है टू एक्स प्लस थ्री का मान वन से छोटा होता है, तो एक्स का मान कितना रखा जाए कि वो इसको सेटिस्फाई करे। तो ऐसे चीज के लिए निकालने के लिए यहाँ से एक्स की वैल्यू निकाल लो, इसको यहीं रखो, थ्री को उस तरह ले जाओ, तो टू एक्स का मान, टू एक्स का मान क्या हो जाएगा, less than one minus three. बात समझे, तीन को उस साइड ले गया राइट साइड, तो वन माइनस थ्री हो जाएगा। इसका मतलब बोल रहा है probability किसकी, टू एक्स का मान जो माइनस दो से छोटा हो जाए, टू एक्स का मान क्या हो जाए, माइनस दो से छोटा हो जाए। यहाँ से probability दो को दो को डिवाइड करोगे तो क्या मिल जाएगा, एक्स का मान लेस देन माइनस वन, ऐसा बोल दो। या तो टू एक्स का मान माइनस दो से छोटा या तो एक्स का मान माइनस वन से छोटा हो। तो जो माइनस वन से छोटा, एक्स की वैल्यू माइनस वन से छोटी कितनी है, तो इस ग्राफ के इस रेंज में देखोगे आपका रेंज क्या है, माइनस दो से छोटा, तो ठीक है। तो यहाँ पर क्या बोल रहा है, एक्स का मान क्या हो, माइनस दो से लेस देन, तो माइनस वन से लेस देन, तो माइनस वन से लेस देन कहाँ है भाई, अगर आप इस डायग्राम में देखोगे माइनस वन ये है, तो माइनस वन से लेस देन कौन बनेगा, ये वाला पूरा इधर के पूरे लेस देन होंगे, यानी कि एक्चुअल में बोलना चाह रहा है आपको माइनस टू से लेके माइनस वन तक का इंटीग्रेशन कर देना है। हाँ, लिमिट जो है इसे माइनस दो से लेके माइनस वन तक का लेंगे। वेरी गुड, समझ में आया। तो सिंपली इसका क्या कर देना है, बस सिंपली इंटीग्रेशन करना है माइनस दो से लेके माइनस वन तक का, किसका, f x into d x कर देना है, क्योंकि एक्चुअल में ये कौन सा इंटीग्रेशन है भाई, ये ये कंटिन्यूअस रैंडम वेरिएबल है, और कंटिन्यूअस रैंडम वेरिएबल की probability कैसे कैलकुलेट करते हैं, इंटीग्रेशन मेथड से। बात समझे, ये जो मैं निकाल रहा हूँ ये probability है, लेकिन इंटीग्रेशन मेथड किसका करते हैं, जिन जो वेरिएबल कैसा होता है, कंटिन्यूअस रैंडम वेरिएबल होते हैं। तो ये जो है कंटिन्यूअस रैंडम वेरिएबल है, है ना। तो रेंज में जब होता है तो हम इसको ऐसा लिखा जाता है।
तो ये जो है, हाँ अगर क्वेश्चन में माइनस इन्फिनिटी होता तो माइनस इन्फिनिटी से माइनस वन तक करता, बट रेंज दिया हुआ है माइनस दो से तो माइनस दो ही डालेंगे। इसकी वैल्यू वन बाई फोर है, बाहर हो जाएगी और इंटीग्रेशन करेंगे वन का एक्स बचेगा, मैं डायरेक्ट कर रहा हूँ माइनस दो से लेके माइनस वन पुट करोगे तो वन बाई फोर कितना आने वाला है, ये minus one minus minus plus दो हो जाएगा, तो दो में से गया वन, तो वन बाई फोर इसका आंसर आएगा। आया समझ में सबको? यस या नो जल्दी बताओ भाई। आगे सबको क्लियर हो गया? क्लियर हो गया आगे समझ में? तो ये एक एग्जांपल के थ्रू हमने इसको सीखा था, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट टॉपिक की ओर। तो नेक्स्ट टॉपिक फिर से आपका कौन सा टॉपिक आता है? Cumulative distribution function. Cumulative distribution function for continuous random variable. देखिए ये चीजें मैंने सिखाया था आपको, क्या क्यूमुलेटिव डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन फॉर किसके लिए? डिस्क्रीट रैंडम वेरिएबल के लिए सीखे थे, ठीक है। क्या बोल रहे हैं? माइनस टू से माइनस वन तक एक बार और। क्या दिक्कत था इसमें? यहाँ से पहले बात तो ये समझ में नहीं आ रहा है कि ये भैया x का मान क्या डाला जाए, x की वैल्यू क्या डाला जाए जो वन से छोटा मिले यहाँ पर। तो यहाँ से x की वैल्यू निकाल लो, तीन को उस साइड लेके जाओगे तो माइनस तीन होगा, तो वन माइनस तीन जो है माइनस दो होता है, दो से डिवाइड करोगे तो माइनस वन आ जाएगा। तो जब जब आप x का मान माइनस वन से छोटा लोगे, यहाँ पुट करोगे तो आंसर वन से छोटा ही मिलेगा, ठीक है। एग्जाम्पल देख सकते हो, माइनस वन से छोटा क्या होता है बेटा? माइनस वन पॉइंट फाइव छोटा होता है कि नहीं होता है? तो माइनस वन पॉइंट फाइव यहाँ पुट करके देखो, माइनस वन पॉइंट फाइव मतलब थ्री बाई टू होता है माइनस का, यहाँ पुट करूंगा तो two into minus three by two, ये क्या हो जाएगा बेटा, दो दो कट जाएगा, प्लस तीन, तीन में से तीन गया कितना हो गया जीरो, तीन और तीन जीरो, जीरो जो है वन से छोटा है कि नहीं है, वन से छोटा है कि नहीं है? तो इसका मतलब ये बोल रहा है कि टू एक्स प्लस थ्री का मान अगर वन से छोटा है तो एक्स की वैल्यू कितनी डालनी पड़ेगी, एक्स की वैल्यू माइनस वन से छोटा ही डालनी पड़ेगी।
तो x की वैल्यू माइनस वन से छोटा, तो x की वैल्यू माइनस वन से छोटा, इस चित्र में देखो, इस डायग्राम में ये माइनस वन से बड़े हैं, ये सारे माइनस वन से छोटे हैं, तो माइनस वन से छोटा आपका रेंज क्वेश्चन में डिफाइन है माइनस दो से लेके दो तक, तो माइनस वन से दो तक यानी कि इतना ही आपको एरिया कैलकुलेट करनी है। तो इतने का एरिया कैसे कैलकुलेट करेंगे, माइनस दो से लेके माइनस वन तक का, और इसका इंटीग्रेशन कर दोगे फंक्शन का, ठीक है। तो माइनस लेके इसीलिए क्या किया गया है, माइनस दो से लेके माइनस वन तक का हमने इसका इंटीग्रेशन किया है। तो यहाँ पर आके माइनस दो से माइनस वन तक का एफ एक्स का इंटीग्रेशन किया है, ये चीजें निकाल दिया गया। हाँ, अगर ये क्वेश्चन में रेंज अगर यहाँ माइनस तीन से होता तो माइनस तीन यहाँ होता, तो भी माइनस वन से छोटा कहाँ तक होता, माइनस तीन से, तो इंटीग्रेशन कहाँ से करते हैं, माइनस तीन से माइनस वन तक का, पीछे जितना देगा उतना से हम इंटीग्रेशन करेंगे। बाई इंटीग्रेशन करोगे एफ एक्स की वैल्यू वन बाई फोर है, बाहर हो जाएगा, वन बचेगा, वन का इंटीग्रेशन एक्स होता है, एक्स की वैल्यू फिर अपर लिमिट लोअर लिमिट डालोगे, सॉल्व करोगे तो वन बाई फोर आ जाएगा। चलिए अच्छी बात है, समझ में आ गया तो आ जाओ आगे बढ़ते हैं। तो हमारे पास कम्युलेटिव डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन दोनों के लिए निकलता है, किसके लिए, एक आपका डिस्क्रीट रैंडम वेरिएबल के लिए, दूसरा आपका कैसा होता है जब कंटिन्यूअस रैंडम वेरिएबल हो तब भी। इसका मतलब मैं पहले ही सिखाया था, सम करना, ऐड करना, इंक्रीजिंग ऑर्डर में आपको क्या करते जाना है, ऐड करते जाना है, ठीक है। एडिशन का रूल पहले भी पढ़कर आए होगे बेटा आप लोगों को, जब याद करो सीएफ, जैसे अगर ये ऐसे दिए रहता था, ठीक है, अगर मान लो ये एक्स है, एक्स की वैल्यू है one two three four five है, और एफ में अगर दिया माइनस एफ में दिया हुआ three five two eight six, तो सी एफ कैसे निकालते थे, कम्युलेटिव कम्युलेटिव फंक्शन कैसे निकालते थे, सी एफ क्या करते थे, ऐड तो करते थे, पहले एक टर्म का था, फिर पांच तीन इनको जोड़ते थे आठ, फिर पूरे को जोड़ते थे आठ दो दस, फिर पूरे को जोड़ते थे अट्ठारह, फिर पूरे को जोड़ते थे चौदह, आठ से चौबीस, ऐसे ऐसे करते थे ना। पहले एक का सम, फिर दो का सम, फिर तीन का सम, फिर चार का सम, ऐसे ये सम बढ़ते जाता था और यहाँ लिखते जाते हैं। इसी चीज को ही कम्युलेटिव क्या बोलते हैं, कम्युलेटिव डिस्ट्रीब्यूशन बोलते हैं या अपनी कम्युलेटिव फंक्शन बोलते हैं, बात एक ही है सी एफ, ठीक है। तो वही चीज निकालना है, लेकिन अभी बस अंतर क्या चीज का है, हमारे पास जो है अभी वो कैसा होगा, कंटिन्यूअस रैंडम वेरिएबल होगा। इसका, इसको भी कैपिटल एक्स से ही डिनोट करते हैं, याद रख लो, ठीक है। तो इसका लेट एक्स क्या है, मान लो एक्स क्या है, let x be a continuous random variable, continuous random variable है अगर, ठीक है, then then cumulative distribution function कैसा हो जाएगा, then the function कैपिटल एफ एक्स से इसको भी डिनोट करते हैं, इधर क्या लिखते हैं, capital F x over x. और ये क्या होता है, ये एक्चुअल में सम होता है, पूरी probability बैक साइड की probability का सम होता है। तो कैसे कैलकुलेट करते हैं इसको, ये भी probability ही है, लेकिन किसका, जो भी x है वो कहीं ना कहीं लेस देन या इक्वल टू स्मॉल एक्स तक, ये जो है इसका मतलब यही है, यानी कि पीछे x से छोटे सभी तक का probability का सम, ये क्या कहलाता है, क्यूमुलेटिव डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन बन जाता है। जहां पर x का रेंज क्या होता है, इस x का रेंज माइनस इन्फिनिटी से लेके इन्फिनिटी के बीच का कोई भी रेंज होता है, ऐसा इनके बीच का कोई भी रेंज होता है। और इस फंक्शंस को क्या बोलते हैं, is called cumulative distribution function for continuous random variable. Clear हुआ कि नहीं? तो ये भी probability का सम होता है। एक एक यहाँ अगर मान लो आपने, ध्यान से सुनो मेरी बात को, मान लो आपने यहाँ तीन लिखा, आपका रैंडम वेरिएबल वन टू थ्री फोर है, ठीक है, वन टू थ्री फोर है, तो वन के लिए सिर्फ वन का पहले की probability, टू लिखा मतलब वन और टू दोनों की probability का सम, ये है क्यूमुलेटिव डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन। अगर मैंने बोला एफ एक्स ओवर थ्री, तो आपको क्या करना है, तीन से छोटे तक का सभी की probability का सम, यानी कि एक का, दो का और तीन का भी जोड़ोगे, ठीक है। चार लिख दिया तो एक से लेके चार तक की probability निकालना है, उसको जोड़ देना है, वो है आपका फंक्शन एफ एक्स। क्या सबको समझ में आ गया? यस या नो, जल्दी बताओ। इसका मतलब क्या, इसे लेस देन इक्वल का मतलब क्या होता है, इसके पीछे तक की सभी की probability का सम करना है, ठीक है। बोलो भाई, आया समझ में कि नहीं? सोच क्यों रहे हो इतना? हम्म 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 हम्म। इतना सोचोगे तो कैसे काम चलेगा? पूछो क्या बनाने जा रहे हैं। अभी जो है आपको जो है दोनों में डिफरेंस दिखाऊंगा, ठीक है। एक किसके लिए, एक डिस्क्रीट के लिए और एक रैंडम के लिए, ठीक है। चलो ठीक है, आ जाओ। यहाँ पर मैंने लिख दिया डिस्क्रीट, चलिए तो इधर जो है डिस्क्रीट है, एक है कंटिन्यूअस। एक डिस्क्रीट के लिए ये फंक्शन बनाऊंगा और एक कंटिन्यूअस के लिए बनाऊंगा, ठीक है। डिस्क्रीट में क्या होता है, कभी भी किसी पर्टिकुलर एक पॉइंट के लिए वैल्यू निकालोगे probability, तो क्या बनने वाली है इसका जो है डिस्क्रीट के लिए ध्यान देना, डिस्क्रीट के लिए पहला पॉइंट, अगर आप probability कैलकुलेट करनी चाहती हो किसके लिए, डिस्क्रीट वैल्यू के लिए, x इक्वल ए के लिए, तो इसकी probability कभी भी जीरो नहीं होती है, ठीक है। probability कभी भी जीरो नहीं आएगी किसकी, किसी भी एक डिस्क्रीट नंबर के लिए। डिस्क्रीट नंबर जैसे लाइक वन टू थ्री, इनकी probability कुछ ना कुछ होगी, जीरो नहीं आएगा, ठीक है। लेकिन कंटिन्यूअस में अगर मैं बात करूं तो पर्टिकुलर पॉइंट पर इसका आंसर कितना आने वाला है, जीरो आने वाला है, ठीक है। इसके लिए पहला पॉइंट है probability, अगर आप किसी पॉइंट पर निकालोगे तो इसका आंसर जीरो मिलेगा। ये कंटिन्यूअस की खास बात है, एक तरफ से probability है, समझ गए। तो इस पर डायरेक्ट पॉइंट पर वैल्यू नहीं निकलती है, पॉइंट पर अगर कंटिन्यूअस होगा तो पॉइंट पर इसकी वैल्यू जीरो मिलेगी, और अगर पॉइंट पर निकालना चाहते हो ये तो उसकी value not equals to zero मिलेगी। ये सबसे मेन पॉइंट होता है इन दोनों को चेक करने का। और अगर आप किसी पॉइंट पर, सेकंड पॉइंट इसका, अगर probability कैलकुलेट करने चाहते हो किसका, x का मान अगर a से बड़ा है और b से छोटा है, इनके बीच का वैल्यू निकालना चाहते हो तो ये जो है कुछ नहीं, f of b minus f of a बन जाता है। यानी कि b यहाँ से यहाँ तक का probability माइनस कर दो, यहाँ से यहाँ तक का, तो बीच का निकल जाता है। तो अगर हमको probability कैलकुलेट करनी है तो क्या निकालना पड़ेगा, f of b minus f of a कर देना है, ठीक है। लेकिन अगर यही चीजें अगर यहाँ पर मिलेगी, ठीक है, और यही चीज अगर यहाँ पर रहेगा तो इसका भी आंसर सेम आएगा। दोनों में भी डिफरेंस बताऊंगा कि डिफरेंस क्या है यहाँ पर। सेकंड पॉइंट इसमें probability अगर कैलकुलेट करा जाए ए से बड़ा एक्स लेस देन बी, इसका भी आंसर कितना आने वाला है, f of B minus f of A. ये एफ ऑफ बी मतलब ये है, एफ एक्स निकालना पड़ेगा, ये चीज है, कैपिटल एफ एक्स लिखा हूं मैं, ठीक है। तीसरा probability कैलकुलेट करो a less than x less than b, और एक जगह अगर मैं इक्वल कर दूं, यहाँ पर इक्वल कर दिया तो भी इसका आंसर यही आएगा, f of b minus f of a आएगा। चौथा, अगर मैं यहाँ पर probability निकालूं a less than x less than equals to b कर दिया तो भी आंसर कितना आएगा इसका, f of b minus f of a ही आएगा। अगर मैं ए पर भी इक्वल लगा दूं तो भी आंसर सेम ही आएगा। समझ में आ गई? तो एक जगह इक्वल कर देने से कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। दोनों जगह अगर यहाँ भी इक्वल कर दिया तो भी आंसर यही आने वाला है, ठीक है। रीजन ऐसा क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो है ए की probability ए पर आंसर जीरो मिलेगा, बी पर जीरो मिलेगा, तो ए और बी के बीच का जो मिलेगा, ए और बी के बीच का answer F B minus F A, तो इतना ही आ जाता है। लेकिन अगर आपका डिस्क्रीट होगा, अगर आपका कैसा है डिस्क्रीट है, डिस्क्रीट के केस में ये थोड़ा सा बदल जाता है। अगर आपसे कोई बोले probability कैलकुलेट कीजिए a less than x less than और इक्वल्स टू बी, कहाँ इधर इक्वल लगा हुआ है, अगर यहाँ पर बी है, इसकी वैल्यू निकालनी है तो क्या करना पड़ेगा, पहले probability कैलकुलेट फंक्शन कैलकुलेट करना पड़ेगा किसका, बी का, माइनस माइनस करोगे किसका, एफ ऑफ ए का, और इसमें प्लस करोगे अलग से ए की probability, ठीक है। इसमें किसको प्लस करोगे, ए की probability, क्योंकि ए की वैल्यू जीरो नहीं होती है तो इसकी वैल्यू को अलग से कैलकुलेट करनी पड़ेगी। तो इनको ऐसा लिख सकते हो आप, ये इसका मतलब ये है probability बतानी पड़ेगी ए से बड़ा एक्स लेस देन बी, इतना तो निकालने के बाद ए पर अलग से वैल्यू इसमें प्लस करोगे भाई, ए की वैल्यू एक्स इक्वल ए पर अलग से जो आया होगा उसका आंसर लिखोगे। अगर मैं बोलूं फोर्थ पॉइंट इसमें, अगर मैं क्या बोलूं कि probability बताइए भाई a less than equal x less than equal b है, इसका मतलब क्या होगा, तो यहाँ पर आपको probability कैलकुलेट करनी पड़ेगी ए से बड़ा एक्स से बड़ा बी, इतना तो निकालने के बाद प्लस करना पड़ेगा ए की probability और बी की probability, probability of x equal a की probability plus probability of x equal b की, इतना अलग से सम करना पड़ेगा। आया समझ में कि यस या नो, जल्दी बताओ।
और अगर ए से लेस देन बी की वैल्यू गिवन है तो इसमें मान लो सपोज करो इसकी वैल्यू गिवन है, ए से less than x less than B है, और आपसे पूछे कि, कि भाई ए इसकी वैल्यू कितनी होगी, तो इसकी वैल्यू को ला के क्या कर सकते हैं, बी तक का निकाल लो। मान लो यहाँ पर इक्वल में दिया हुआ है, यहाँ तक की वैल्यू निकाल चुके हो मान लो, ठीक है, किसका, ए से बड़ा x less than equal B है, मान लो सपोज करो इसकी वैल्यू गिवन है, तो आपसे बोलेगा भाई इसकी वैल्यू कैलकुलेट कीजिए, ये लेस देन बी है, तो क्या करना पड़ेगा, माइनस करना पड़ेगा बी। तो यहाँ पर इक्वल वाला लगा देना, यहाँ पर इक्वल लगा देना, ये पूरा probability रहेगा और इसमें माइनस अलग से लगा देंगे ए की probability, ठीक है। तो जो भी लास्ट में रहेगा एक्स्ट्रा कुछ प्लस करना पड़ता है, कुछ माइनस करना पड़ेगा, अकॉर्डिंग टू गिवन क्या है आपके पास। तीन चार कौन सा बोले, तीन चार पॉइंट समझ नहीं आया। तीसरा चौथा पॉइंट ये है कि जैसे मान लो एक, एक दूसरे तरीके से बताने की कोशिश करूंगा, ठीक है, ऐसे नहीं समझ में आएगा आप लोग को थोड़ा सा। जैसे ये देखो, ये मैं मिटा दे रहा हूँ, मान लो ये इक्वल इसकी probability ये है, सपोज करो ये आंसर गिवन है, इसका answer F of B minus F A है। अब मतलब वो बोलना क्या चाह रहा है, अगर आप ग्राफिकल से समझो तो ये ए है और ए से बड़ा, ए नहीं लेना है, ए से जस्ट बड़ा, ठीक है, ठीक है, ए से जस्ट, ए को टच नहीं करेगा भाई, पहले बता रहा हूँ, इसके आगे का इधर से लेके और बी को टच करेगा, बी को टच कर जाएगा बी, तो इसका मतलब यही है ए से बड़ा और बी और बी से छोटे तक का इसका probability है। तो अगर मैं आपसे बोलूं चौथा पॉइंट ये है कि तीसरा पॉइंट ये है, आपको probability बतानी है A less than X less than B, इसकी बताओ कितनी होगी। तो आप क्या करोगे भाई, आपको तो इक्वल तक का पता है, तो हम क्या करेंगे यहां से लेके यहां तक का निकाल लेंगे, उसमें माइनस कर देंगे बी की probability को, यानी कि probability ये पूरा लिख दूंगा इसका, ए से बड़ा x less than equal B, सबका निकाल दूंगा ये वाला, मुझे तो सिर्फ बी से छोटा पूछा था, तो बी वाली probability को माइनस कर दोगे ऐसा, probability of x equal B ऐसा। जो चीजें नहीं चाहिए उसको माइनस कर दो, जो चीजें चाहिए उसको प्लस कर दो। अब जैसे इसमें इक्वल ए नहीं है, इक्वल ए वाला अगर पूछ दिया तो क्या करोगे भाई, चौथा पॉइंट अगर मान लो इक्वल वाला पूछ दिया कि भाई probability ऑफ एक्स ऐसा पूछ दे, A less than equal X less than equal B, इसकी probability पूछ दे, तो भी वही इसमें ए की probability को ऐड करना पड़ेगा, क्योंकि इसमें ए इक्वल नहीं था, बी पर इक्वल है, तो बी तक की probability पूरी लिखनी पड़ेगी, ए वाला उसमें ऐड करना पड़ेगा। तो इसका आंसर क्या आएगा, probability क्या लिखोगे, A less than X less than equal B तक का निकालने के बाद प्लस कर दूंगा ए की probability को अलग से, ऐसा। कहानी समझ में आ गई। जो probability नहीं मालूम होगी उसको हम क्या करेंगे, ऐड कर देंगे, जैसे लगेगा तो वैसा ऐड कर देंगे। आगे समझ में कि नहीं आया बताओ।
देखो जैसे थोड़ा बड़े में करके लिखा देता हूं, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। Probability of getting A greater than X less than B, इसका मतलब क्या बताओ? इसका मतलब ये है कि ए को, ये ए है, देखो ये ए है, बीच में होल है, बी होल है बीच में, ठीक है। इसका मतलब होता है ए नहीं लेना है, बी नहीं लेना है, बीच के सारे पॉइंट को आपको लेने हैं। बात आई समझ में? ए और बी को टच नहीं करेगा क्योंकि नॉट इक्वल है। अब आपसे इसका मतलब बोल रहा है वो, अगर बोल रहा है F of B minus F of A है, इसका आंसर ये आएगा, हमेशा आता है। एफ ऑफ बी का मतलब होता है बेटा यहाँ से लेके यहाँ तक की probability निकाल लो, उसमें माइनस कर दो, यहाँ वहां से लेके मतलब स्टार्टिंग से लेके, है ना, यहाँ पर अपना माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी होती है। अगर बोले इसकी probability कितनी होगी, तो यहाँ से लेके यहाँ तक की probability को निकालना क्या कहलाता है, एफ ऑफ बी, ये कहलाता है। यहां से लेके यहां तक का क्या कहलाएगा, एफ एक्स कॉमा ए कहलाएगा। तो इतने में से इतना माइनस कर दोगे तो इतनी की वैल्यू निकल जाएगा। This is called F B minus F A, बस यही अंतर है। अब ये जब पता चल गया ये F B minus F A है, तो समझ में आ गया ये F B minus F A क्या है। चित्र से ही बता दूं ज्यादा अच्छा समझ में आएगा। माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी, ठीक है, यहाँ पर कहीं ए है, यहाँ पर कहीं बी है, तो यहाँ से यहाँ तक का probability कैलकुलेट करनी है तो क्या करोगे, यहाँ से लेके यहाँ तक का निकालोगे, this is called F of B. और यहाँ से लेके यहाँ तक का क्या कहलाएगा, एफ ऑफ ए कहलाएगा। तो एफ बी में से एफ ए को माइनस कर दोगे तो ए से बी का आंसर मिल जाएगा। अब अगर आपसे सामने वाला पूछे, ध्यान से देखो इस क्वेश्चन को, probability कैलकुलेट कीजिए A less than equal X less than B लिखा हुआ है, इसका मतलब क्या हुआ, ए तो इसमें था ही नहीं, अब ए भी आ गया, तो इसको क्या करा जाएगा, यहां तक का पूरा माइनस इतना तो करूंगा ही करूंगा, ए को अलग से क्या कर दूंगा उसमें ऐड कर दूंगा। तो क्या करूंगा, यहां से probability निकालूंगा किसकी, ये वाला ए से बड़ा एक्स से बड़ा बी, इतना निकालना, मतलब इसमें ए नहीं है तो ए वाले की probability चाहिए, उसको अलग से कैलकुलेट कर दोगे। और हमको पता है अगर डिस्क्रीट है तो उसमें उस पॉइंट की probability निकलती है, जीरो तो नहीं होती है। समझ में आया? और इसी प्रकार अगर आपसे कोई बोले probability A less than x less than equal b का निकालो तो आप क्या करोगे, अब इसमें b क्या कर रहा है, इसमें b पूछ रहा है, तो क्या करना पड़ेगा भाई, तो हम क्या कर सकते हैं, इसमें b को ऐड कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। एफ ऑफ बी को क्या कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं, जैसे जैसा जरूरत वैसा रिक्वायरमेंट होगा और कुछ नहीं। ठीक है, समझ में आया? जो चाहिए जैसे इक्वल लग गया तो उसको जोड़ देना, कभी ज्यादा तक का दिया, मान लो यहीं इक्वल दे दिया होता है तो उसकी वैल्यू अलग से निकाल लेते तो फिर माइनस करना पड़ता, तो डिपेंड करता है रिक्वायरमेंट के हिसाब से वो अपन ऐसा कर लेंगे। ठीक है, तो दो तो रैंडम वेरिएबल अब तक हमने पढ़ चुके हैं, एक कौन सा डिस्क्रीट, एक कौन सा कंटिन्यूअस। एक और होता है जो मैं पहले आप लोग को नहीं बताया था कि एक और भी होता है, और उसका नाम होता है मिक्स्ड रैंडम वेरिएबल। ये नहीं बताया था, ये भी होता है एक्चुअल में मिक्स्ड रैंडम वेरिएबल। देखो एग्जाम में यहीं कहीं से पूछता है क्वेश्चन, ठीक है। तो मिक्स्ड रैंडम वेरिएबल क्या होता है, जो न तो डिस्क्रीट हो और जो न तो क्या हो, आधा डिस्क्रीट बोल सकते हो, आधा डिस्क्रीट आधा कंटिन्यूअस जो होता है उसको बोलते हैं मिक्स्ड। ठीक है, उसको हम क्या बोलेंगे, मिक्स्ड रैंडम वेरिएबल बोलते हैं। मतलब जो ना तो डिस्क्रीट हो ना तो क्या हो, neither discrete nor continuous is called mixed random variable. तो क्या बोलोगे इसके लिए, those random variable which neither, यहां लिख देते which, which neither discrete nor continuous। जो कैसे ऐसे रैंडम वेरिएबल जो ना तो डिस्क्रीट हो ना ही कंटिन्यूअस हो, उसको हम क्या बोलेंगे, मिक्स रैंडम वेरिएबल। ठीक है, या फिर ऐसा बोल सकते हो आधा रैंडम हो आधा कंटिन्यूअस हो, उसको हम बोलते हैं mixed random variable, is called mix random variable. Clear है?
तो कंटिन्यूअस मतलब पॉइंट पॉइंट होते हैं, ए पॉइंट में नहीं होते हैं, डिस्क्रीट मतलब पॉइंट में होता है, आधा पॉइंट में आधा रेंज के फॉर्म में मिलेगा, ठीक है। इसका एग्जांपल कैसा लिख सकते हो, एग्जांपल एक तो मान लो एक्स की वैल्यू रैंडम वेरिएबल जीरो है, वन है और टू से लेके थ्री है, ऐसा। तो ये देखो क्या हो गया, आधा आपका कैसा हो गया, आधा पॉइंट में था आधा रेंज में दे दिया। तो ये जो इस टाइप के जो है मतलब जीरो भी है वन भी है और दो से तीन के बीच में है, तो ऐसे को हम क्या बोलेंगे, मिक्स रैंडम वेरिएबल बोलेंगे। क्लियर हुआ कि नहीं बताओ। तो सबसे पहला आएगा, हमको चेक करना पड़ेगा कि भैया सामने वाले ने जो रैंडम वेरिएबल दिया है वो मिक्स है या कंटिन्यूअस है या डिस्क्रीट है, कैसे पता करें। तो सबसे पहले देखो इसको पता करने का एक सिंपल फंडा है, एग्जाम्पल समझो, एग्जाम्पल ज्यादा समझ में आएगा। मान लो सामने वाले ने कोई फंक्शन दे रखा है, let us consider cumulative distribution function, ठीक है, सी क्यूमुलेटिव डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन दे दिया हुआ है सी डी एफ, और वो कैपिटल एफ एक्स के फॉर्म में होता है, कैपिटल एफ एक्स बराबर दे दिया जाए, सामने वाले ने क्या दे दिया हुआ है, zero one by four e to the power minus x. हाँ, ये एक एग्जाम्पल छह से समझ में आ जाएगा। जैसे एक एग्जाम्पल सुनो, क्लास में कोई बच्चे हैं, ध्यान से सुनना, पूरी तरीके से वो कंटिन्यूअस नहीं होते। इन अ क्लास, किसी क्लास में बच्चों का हाइट कैसी होती है भाई, बच्चों की हाइट कैसा होता है या बच्चों का वेट कैसा होता है, वेट कैसा होता है, तो होता है ना किसी बच्चे का तीस किलो होएगा, किसी का चालीस किलो होगा, किसी का थ्री पॉइंट या तीस थर्टी पॉइंट फाइव होगा, होगा कि नहीं होगा। तो कुछ डिस्क्रीट है और कुछ पॉइंट वाले मिलेंगे, तो ऐसे को हम क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं इनको? हम बोलते हैं मिक्स रैंडम वेरिएबल। बात समझे? एग्जैक्टली जो क्लास में होंगे उनके जितने भी क्लास में बच्चे होंगे सबका जो है हाइट एक नेचुरल नंबर टाइप नहीं होगा, किसी का पॉइंट में भी होगा, ऊपर नीचे होगा, तो उनको हम क्या बोलेंगे? मिक्स, मिक्स रैंडम वेरिएबल बोलेंगे। बात आई समझ में? यस या नो? मैं बोलूँगा एक क्लास में बच्चे हैं, उन सभी बच्चों का आपको वेट मेजर करके कॉपी में लिख के लाना है। तो जब आप वेट लिख कर आओगे कॉपी में तो जो नंबर लिखे होगे वो कैसे लिखोगे? ती मान लो पच्चीस, तीस, चालीस, पैंतीस दशमलव दो, इकसठ दशमलव दो, बासठ दशमलव दो, लाइक ऐसे नंबर लिखोगे तो वो आधे डिस्क्रीट होंगे, यानी आधे पॉइंट में नहीं होंगे और आधे पॉइंट में होंगे। तो आप जो डेटा लेकर आए हो मेरे पास वो डेटा कौन सा कहलाएगा? उसको डिस्क्रीट बोलोगे क्या? नहीं, डिस्क्रीट तब बोलोगे जब पूरी तरीके से सभी का नंबर एक पॉइंट के फॉर्म में हो, या फिर सभी का अगर पॉइंट में नहीं है तो एक खड़ा खड़ा नंबर है तो उसको डिस्क्रीट, पॉइंट में आया तो फिर कंटिन्यूअस। लेकिन वहाँ तो ऐसे मिलेंगे नहीं, वहाँ तो आपको मिक्स मिलेंगे। तो आप क्या बोलोगे वहाँ पर? Simply this is a mix random variable. क्या सबको समझ में आ गया इस एग्जाम्पल से कि और कोई एग्जाम्पल दूँ? पहले ये बताओ, क्या सबको समझ में आ गया कि मिक्स्ड कहाँ यूज होता है और डिस्क्रीट कहाँ यूज होता है? बोलो। अगर मैं बोलूं कि दस लोग, दस स्टूडेंट्स कहीं पर बैठे हैं और दसों के दसों के जेब में कुछ पैसा है, तो अगर मैं बोलूं उन पैसे को कलेक्ट करो, वही आपका रैंडम वेरिएबल बनेंगे, तो वो कौन से रैंडम वेरिएबल होंगे मेरे को ये बताओ। क्या वो डिस्क्रीट होंगे, क्या वो कंटिन्यूअस होंगे, क्या वो पॉइंट में होंगे? चलो जल्दी बताओ। मैंने कहा उनके जो भी जेब में जो भी उनके पास रुपए होंगे, जो भी पैसे होंगे, जो भी उनको आप कलेक्ट करना है, उनको कलेक्ट करके लेकर आओगे तो बताओगे सर इसके पास इतना रुपया मिला, सर इसके पास इतना रुपया मिला। तो ये जो बताओ, अगर मैं रुपए को रैंडम वेरिएबल बोल रहा हूँ तो वो रैंडम वेरिएबल कौन सा होगा? डिस्क्रीट होगा, कंटिन्यूअस होगा कि मिक्स्ड होगा? जल्दी बताओ, जल्दी बताओ। कैसे कैसे कंटिन्यूअस होगा बताओ। मैंने कहा रुपए आपको काउंट करनी है, रुपए, रुपए भैया बच्चों के जेब में जो रुपए होंगे वो कितने रुपए होंगे? कैसे पॉइंट में होगा? पॉइंट में होगा क्या किसी के पास? पॉइंट मतलब पैसे, पैसे के फॉर्म में कौन आता है? दो रुपए पच्चीस पैसा कौन रखता है जेब में? चार रुपए बीस पैसा कौन रखता है जेब में? पॉइंट में तो नहीं होगा ना, सारे कैसे होंगे? एक रुपए रखा होगा, दो रुपए, पांच रुपए, दस रुपए, पचास रुपए, सौ रुपए, पांच सौ, हजार, दो हजार, लाइक इस टाइप के नंबर होंगे ना। तो एक नेचुरल नंबर टाइप का नंबर है तो वहां पर हम डिस्क्रीट नहीं बोलेंगे। कैसे करते हो आप लोग हैं?
पॉइंट में कहाँ होगा, पॉइंट में किसके पास होता है? ऑनलाइन थोड़ी देख रहे हो कि भैया ऑनलाइन है तो चलो पॉइंट में हो जाएगा। अरे ऑनलाइन नहीं देखना है रे बाबा, अकाउंट में नहीं देखना है, जेब में देखना है। जेब में कोई पॉइंट में तो लेके थोड़ी घूमता है। अच्छा ये बात बताओ मुझे, अगर मैं बोलूं किसी क्लास में थर्टी Students हैं और उनकी एज को आपको कैलकुलेट करना है, age is a random variable, age, age आपका रैंडम वेरिएबल है। अब ये बताओ उस एज को अब कौन सा रैंडम वेरिएबल बोलोगे, डिस्क्रीट बोलोगे, कंटिन्यूस बोलोगे कि मिक्स बोलोगे? चलो जल्दी बताओ, एज को क्या बोलोगे, एज के बारे में क्या बोलना चाहोगे? कुछ बच्चे बोल रहे हैं डिस्क्रीट, कुछ बच्चे बोल रहे हैं मिक्स्ड। देखो कई बच्चे सोच रहे होंगे जिन्होंने डिस्क्रीट कहा है उन्होंने ये सोचा होगा कि भाई सबकी एज क्लास में कैसी होती है, बीस साल, पच्चीस साल, तीस साल, अठारह साल ऐसी होती है, ठीक है। लेकिन कुछ बच्चे ऐसे भी तो होंगे जिनकी एज जो है बारह साल तीन वर्ष होगा, बारह वर्ष बीस माह होगा, ऐसा मतलब सॉरी बारह वर्ष बीस माह कहाँ होते हैं, बारह बीस वर्ष ग्यारह माह हो सकते हैं, लाइक इस तरह के हो सकते हैं कि नहीं हो सकते? चलो समझ गए होगे, मिक्स में आएगा वो भी, है ना। समझ में आ गया कंटिन्यूअस कहाँ होता है, डिस्क्रीट कहाँ होता है। जब जहाँ पर पॉइंट और ये दोनों मिक्स होते हैं वहां पर हम मिक्स्ड रैंडम वेरिएबल बोलते हैं। इसका सबको समझ में हो गया, क्लियर हो गई सारी चीजें। One by four e to the power minus x लिखा हुआ है, वन माइनस कर देता हूँ जीरो, और यहाँ पर रेंज दे रहा हूँ जीरो तब यूज करना है जब एक्स का मान जीरो से छोटा है, और एक्स का मान जब जीरो या जीरो से बड़ा है तो वन माइनस यूज करना है, one by four e to the power minus x use करना है भाई। कैपिटल एफ एक्स को डिफाइन कर दिया है, जब जब एक्स का मान जीरो से छोटा लिखोगे तब आपको जीरो मिलेगा, जब जब एक्स का मान जीरो से बड़ा डालते हो तो ये मिलेगा। अब आपको ये तय करना है कि ये जो डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन दिया हुआ है क्या इसको हम देख के बता पाएंगे कि ये कंटिन्यूअस है कि डिस्क्रीट रैंडम वेरिएबल है, ये एक्स आपके डिस्क्रीट है या कंटिन्यूअस है, तो हम नहीं बता सकते, देख के नहीं बता सकते कि ये कौन सा है, ठीक है। बात समझ में आई कि नहीं आई भाई, जल्दी बोलो।
ये आपका कम्युलेटिव डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन है। कम्युलेटिव डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन मतलब जो probability होती है सबको जोड़ के बनाई जाती है, ठीक है। इसको देख के हम नहीं बता सकते हैं कि जो रैंडम वेरिएबल होगा वो आपका रैंडम वेरिएबल कंटिन्यूअस है कि डिस्क्रीट है कि मिक्स्ड है, नहीं बता सकते। तो उसको चेक करने का एक ही तरीका है, वो तरीका कौन सा है? आओ बेटा कहाँ जा रहे हो, इस ये तरीका है, डिस्क्रीट पॉइंट पर probability निकाल के देखो। डिस्क्रीट पॉइंट पर probability अगर जीरो आ गई वो कंटिन्यूअस है, जीरो नहीं आया वो डिस्क्रीट है। तो यहाँ पर हमको ये तय करना पड़ेगा डिस्क्रीट पॉइंट कौन सा है। डिस्क्रीट पॉइंट उस पॉइंट्स को बोलते हैं जहां पर इक्वलिटी होल्ड होती है। तो डिस्क्रीट पॉइंट इस पूरे कहानी में कौन दिख रहा है? जीरो, एक्स इक्वल जीरो दिख रहा है ना। तो आपका काम है सिर्फ और सिर्फ चेक करना कि भाई एक्स इक्वल जीरो पर क्या आ रहा है, इसकी probability बता दिया जाए। अगर ये probability जीरो देगा तो वो कंटिन्यूस हो जाएगा, अगर जीरो नहीं आया तो भैया ये डिस्क्रीट बनेगा या फिर मिक्स्ड बनेगा, कंफर्म नहीं है, डिस्क्रीट बनेगा या मिक्स बनेगा बता नहीं सकता। लेकिन अगर जीरो आ गया तो कंटिन्यूस नहीं होगा, फिर ये कंफर्म हो जाएगा। तो उसके लिए चेक करना है x इक्वल जीरो पर probability बतानी है। अब x इक्वल जीरो की probability कैसे कैलकुलेट करें भैया, हमारे पास तो क्वेश्चन में रेंज के हिसाब से दिया हुआ है, तो कोई दिक्कत नहीं। इसको कैसे बताया जा सकता है, x का मान लेस देन इक्वल जीरो तक की probability, क्यों? क्योंकि ये डिस्ट्रीब्यूशन कौन सा दिया हुआ है, ये तो कम्युलेटिव, ये क्या है, क्युमुलेटिव डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन है। तो यहाँ तक की probability जीरो पर पूछ रहे हैं तो जीरो से छोटे तक का सभी का सम, जीरो से पूछ रहे हैं ना, जीरो पर बतानी है, तो जीरो से छोटे तक का सभी का सम ये वाला, और माइनस कर देंगे किसको, बात समझ में आ रही है कि नहीं? यस या नो। जीरो से छोटे के लिए और जीरो पर सबकी probability का सम कर देंगे यहाँ पर, यानी कि जीरो से लेस देन इक्वल जीरो में मैं अगर माइनस कर दूं x का मान लेस देन जीरो, ये कहीं ना कहीं x इक्वल जीरो को ही बता रहा है, अच्छे से देख लो। इसका मतलब क्या है, ये बोल रहा है बेटा सिर्फ आपको ये जीरो, यहाँ से इन्फिनिटी से लेके यहाँ कहीं जीरो है, मैं बोल रहा हूँ सिर्फ जीरो पर बताइए, यहाँ पर कैसे बताएंगे? तो भैया यहाँ से यहाँ तक का probability दिए हुए हैं, ये तो दिया हुआ है। फंक्शन क्यों देता है? फंक्शन मतलब पूरा इन्फिनिटी से यहाँ तक का, तो यहाँ से लेके यहाँ तक का निकाल लो, इसमें यहाँ से लेके यहाँ तक का जीरो से छोटा इतना माइनस कर दोगे तो सिर्फ जीरो का मिल जाएगा। नहीं आ रहा समझ में? जीरो और जीरो पर खड़े हो जाओ, जीरो और जीरो से छोटे तक का माइनस कर दो और फिर जीरो से माइनस का, जीरो, जीरो से छोटा वाला माइनस कर दोगे तो एग्जैक्टली सिर्फ जीरो वाला पॉइंट का आंसर देगा ये। समझ पा रहे हो कि नहीं आ रहे? जैसे आप अपने घर से खड़े हो और आप 10 किलोमीटर गए हो, मैं बोलूंगा 10वें नंबर पर कौन है, तो आपको क्या करना है, यहां से लेके यहां तक का जोड़ दो और फिर 10 से छोटे वाले को घटा दो जोड़ के, तो जो बचेगा वो 10वें नंबर वाला बचेगा। बात समझ में आई कि नहीं आई?
तो मैं क्या करूंगा, x का मान जीरो और जीरो से छोटे तक का, भैया ये क्वेश्चन क्या कहता है, जीरो जीरो से बड़े तक का, मतलब जीरो पर भी तो इंक्लूड हो गया ना, जीरो से जीरो तक का बोल रहा है ये, ठीक है, सबके लिए probability है, और जीरो से छोटे के लिए probability कितनी है, जीरो है। तो इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है कम, कम, फंक्शन बनाना है कैपिटल एक्स, और यहाँ पर क्या लिखना है, जीरो पुट करना है, माइनस यहाँ पर की probability दी हुई है, इसको भी वही लिखेंगे एफ एक्स जीरो से छोटे के लिए। इसका मतलब जीरो से छोटा जीरो माइनस लिख दो और इसको जीरो लिख दो, सिर्फ जीरो तक के लिए। ये जो फंक्शन है इसका मतलब क्या है, बताया था ना मैं, जीरो से छोटा जस्ट दस लिख दिया हूँ, लेस देन टेन मतलब दस और दस से छोटे तक का सभी का सम, और इसका मतलब क्या होता है, सिर्फ दस से छोटा बोल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं क्या बोल रहा हूँ, इसको एफ एक्स जीरो बोलते हैं, और जीरो से छोटा को जीरो से माइनस लिख दिया, एक ही मतलब है। और इसका मतलब क्या होता है, जीरो पर, जीरो पर फंक्शन की वैल्यू कितनी मिलेगी, यही जीरो इक्वल यहीं दिख रहा है, तो यहीं पर जीरो पुट करो, जीरो पुट करोगे तो कितना मिलेगा, one minus one by four into e to the power zero बनेगा, माइनस जीरो से छोटे के लिए कितना दिया हुआ, जीरो से छोटे के लिए जीरो दिया हुआ है। यहां से चेक करा तो वन माइनस ये बचा किसी का जीरो, मतलब वन, वन बाई फोर बचेगा, वन बाई फोर माइनस ये करोगे तो थ्री बाई फोर आएगा। क्या ये जीरो आया क्या? जब पर्टिकुलर किसी पॉइंट पर, पर्टिकुलर किसी पॉइंट पर अगर आंसर जीरो ना आए, इसका मतलब क्या होता है ये बोलो, इसका मतलब क्या होना चाहिए, ये कंटिन्यूअस नहीं बताता है, ठीक है। ये बताता है कि ये कंटिन्यूअस तो नहीं है, क्योंकि भाई इस टेबल से देख लो, इक्वल पे जीरो आता है तो कंटिन्यूअस है, जीरो नहीं आया मतलब वो डिस्क्रीट में आ जाएगा, आ जाएगा। लेकिन फंक्शन पर चेक करो, जो फंक्शन दिया हुआ है ये चेक करो, इसके अंदर में कहीं एक्स है क्या, एक्स दिख रहा है, और एक्स का मान रेंज पर डिफाइन है, दिख रहा है जीरो और जीरो से बड़े तक के लिए इस फंक्शन में एक्स है, कांस्टेंट होता तो नहीं बता सकता, इसमें एक्स दिख रहा है, एक्स एग्जिस्ट कर रहा है किस रेंज में, जीरो और जीरो से बड़ा किसी रेंज में, इसका मतलब ये जो है फिर मिक्स्ड बन जाएगा। कौन सा बन जाएगा, ये मिक्स्ड बन जाएगा, ठीक है। बात समझ में आई? इसका मतलब हम बोलेंगे ये जो है सिंस, पूरा लिख के दिखा दे रहा हूं मैं, सिंस जो है एफ एक्स एग्जिस्ट लिखा है ना, F x define, capital F x, capital F x define in x greater than zero, that is interval में, इंटरवल में डिफाइन है। इसका मतलब वो कैसा बन जाएगा, ये जो x होगा वो रैंडम वेरिएबल कैसे होंगे, x is mixed random variable. आएगा समझ में, धीरे धीरे सब समझ में आ जाएगा।
तो मिक्स रैंडम वेरिएबल बनने के लिए सब चेक करना पड़ेगा आपको कि अगर कोई कम्युलेटिव डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन दे रहा है और सामने वाले आपसे पूछ रहा है बताओ ये जो फंक्शन बना होगा ये जो रैंडम वेरिएबल है वो डिस्क्रीट है, कंटिन्यूअस है कि मिक्स है, तो आपको पर्टिकुलर जहाँ इक्वल लगा हुआ है उन पॉइंट को, यहाँ जो जो पॉइंट दिखेंगे उन पॉइंट पर आपको निकाल निकाल के चेक करनी है। पॉइंट पर निकालने के बाद आपको ये चेक करो probability क्या आ रही है, जीरो नहीं है। अगर सब पॉइंट पर जितने पॉइंट दिख रहे हैं, मान लो वन टू थ्री जितने दिख रहे हैं सब पॉइंट पर आपने निकाला, सारे पॉइंट पर अगर आंसर क्या मिल रहा है जीरो, तो वो क्या बन जाएगा, कंटिन्यूअस बन जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर एक जगह भी जीरो नहीं आया, जब जीरो नहीं आया तो ये डिस्क्रीट होना चाहिए। बट क्वेश्चन में आओ, यहाँ चेक करना पड़ेगा कहीं पर एक्स है क्या, अगर एक्स एग्जिस्ट कर रहा है किसी इंटरवल में तो ये जो है फिर मिक्स में चला जाएगा। अगर यहाँ एक्स नहीं होता, सिर्फ नंबर होता, तो मैं इसको बोलता भैया ये डिस्क्रीट ही है, ये कैसा है, डिस्क्रीट है। लेकिन यहाँ एक्स एग्जिस्ट है, इस वजह से ये जो है मिक्स बन गया, ठीक है। दो बातें आपको तय करनी है। एक एग्जाम्पल दे रहा हूं, आपको तय करके बताना है इसका क्या आएगा सॉल्यूशन, क्या नहीं आएगा, सारी चीजें आपको बतानी है, ठीक है। मैंने लिखा if the cumulative distribution function, if the cumulative distribution function function और फंक्शन आपको अगर मैं दे दूं कि भैया वो क्या है, of random variable, of random variable capital X, वो रैंडम वेरिएबल एक्स के लिए चेक करना है, और is given by, is given by capital F X over small x equal zero x by two one, ठीक है। ध्यान से देखो क्या क्या लिखा हूँ, zero x by two one, range दिया हूँ एक्स का मान लेस देन जीरो, ठीक है, zero greater than x less than one और x greater than equal one. To check whether, To check whether x is continuous, discrete या मिक्स्ड रैंडम वेरिएबल। पहले इस क्वेश्चन को समझ लो। आपको बताना है कि ये जो जिसके लिए फंक्शन बना है, क्युमुलेटिव डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन बना है, वो फंक्शन के लिए वो एक्स क्या था? वो एक्स आपका रैंडम वेरिएबल है, मतलब जो है वो कंटिन्यूअस थे कि डिस्क्रीट है कि मिक्स है। सबसे पहला प्रोसेस आपको वो पॉइंट खोजना है जहाँ पर दिया हुआ है। किस किस पॉइंट पर चेक करना चाहिए आप लोग मुझे बताओ। सबसे पहले चेक करोगे डिस्क्रीट पॉइंट खोजो, डिस्क्रीट पॉइंट पर probability निकाल के देखो क्या आ रही है। डिस्क्रीट पॉइंट पर probability निकालने के बाद चेक करो कि वो जीरो आया कि नहीं आया। अगर नहीं आया, अगर सारे जीरो आ रहे हैं तो तो सीधा बन गया कंटिन्यूअस बन गया। लेकिन अगर नहीं आया, नहीं आया तो फिर आपको ये देखना है कि भैया अंदर में आप फंक्शन एक्स है क्या, एक्स के फॉर्म में दिख रहा है, ये देखो दिख रहा है एक्स के फॉर्म में, और ये किसी इंटरवल है, इंटरवल में एक्स डिफाइन है, मतलब ये फिर बन जाएगा मिक्स्ड, ठीक है। लेकिन आपको पहले चेक करो कि पहले किन किन पॉइंट पर चेक करोगे। मैं आपसे पूछ रहा हूँ किन किन पॉइंट पर चेक करोगे probability, बताओ किन किन पॉइंट पर चेक करोगे। डिस्क्रीट पॉइंट कौन कौन से होंगे, डिस्क्रीट पॉइंट कौन से होने चाहिए, जवाब दो मुझे। डिस्क्रीट पॉइंट बताओ, डिस्क्रीट पॉइंट बताओ कौन कौन से होने चाहिए, बताओ बताओ। आंसर नहीं आया अभी तक किसी का, सब सो गए क्या? probability Statistics पढ़ते ही नींद आ जाती है लोगों को। बोलो भाई बताओ, सारे एक सारे सो रहे हैं, किसी का जवाब नहीं आ रहा है। डिस्क्रीट पॉइंट बताओ जल्दी, किस पे चेक करोगे जल्दी बताओ, पहले पॉइंट तो बता दो आप लोग किस पे चेक करोगे। वेरी गुड, जीरो और वन पर इक्वल देखो, मतलब जो जो पॉइंट दिख रहे हैं इस पूरी कहानी में जीरो वन ही तो दिख रहा है, तो जीरो और वन पर चेक करना है। जीरो पर कैसे चेक करना है ये देखो मैंने लिखा हूँ, जीरो से लेस देन जीरो पर, ठीक है, और वैसे ही वन पर भी चेक करना है, और दोनों पर आंसर बताओ कि कितना आ रहा है मुझे। चलो जल्दी बताओ, ट्राई करो, you will try.
ट्राई करो, जल्दी बताओ। एक मिनट का समय दे रहा हूं आप लोग को, एक मिनट दो मिनट का समय ले लो, जल्दी बताओ। किसी का आया भाई आंसर बताओ? जीरो पर आंसर कितना आया? जीरो पर आंसर बताओ, जीरो पर किसी ने बनाया अभी तक? चलो मैं बता देता हूँ। जीरो पर एक ठोक पहला, जब हम x इक्वल जीरो पर probability निकालना चाहेंगे पॉइंट पर x इक्वल जीरो पर, तो डायरेक्ट तो नहीं निकलने वाला, क्योंकि डायरेक्ट नहीं निकलेगा कभी भी, क्योंकि हमें probability नहीं दी मैंने, हमें कम्युलेटिव फंक्शन गिवन है, और कम्युलेटिव फंक्शन क्या कहता है, वो तो पूरा सम करके बनाया जाता है, ठीक है। कुछ बच्चों का आंसर आ गया जीरो, वेरी गुड। तो सबसे पहले क्या निकालेंगे, x का मान लेस देन और इक्वल जीरो तक का probability मैं माइनस कर दूंगा probability x का मान लेस देन जीरो में, वो ऑटोमेटिक जीरो की वैल्यू मिल जाएगी। और इसका मतलब होता है function f x cumulative distribution function over x equal zero तक का, और यहाँ पर probability फंक्शन का मतलब होता है ये जीरो तक का, और माइनस यहाँ पर मतलब होता है cumulative function distribution over zero से कम का, ठीक है। और इसको हम बोलते हैं f of direct value, zero से एक्स का मान जीरो, इसका मतलब इक्वल चेक करना है जीरो कहाँ है, इक्वल में जीरो कहाँ दिख रहा है बच्चों, ये देखो इक्वल में जीरो दिख रहा है, तो एक्स की जगह जीरो डालोगे तो जीरो बाई टू मिलेगा। जीरो से छोटा, जीरो से छोटा के लिए आंसर जीरो दिया हुआ है, आंसर ओवरऑल जीरो आ जाएगा। तो जब probability जीरो आ गई, ठीक है, मतलब हो सकता है कंटिन्यूअस बन जाए। आओ सेकंड पॉइंट पर चेक करते हैं। सेकंड पॉइंट probability कैलकुलेट करनी है x इक्वल वन पर, इसका भी निकलेगा कैसे, probability कैलकुलेट करो x का मान लेस देन और इक्वल वन तक का, माइनस कर दो probability वन से छोटे तक का। बात समझ में आएगी। अब इक्वल वन का मतलब होता है, इसका मतलब होता है cumulative function with respect to x equal one तक का probability माइनस क्यूमुलेटिव फंक्शन, ठीक है, ओवर जीरो वन से लेस देन, वन से लेस देन वन मीन्स वन से कम, ठीक है। तो वन तक का आंसर कहाँ तक का देगा, ये देखो, देख इक्वल वन यहाँ दिया रहा है ना, इक्वल वन, ये वन, वन तक का आंसर वन दे दिया है, क्योंकि वन और वन से बड़े तक का आंसर ये वन है, तो वन तक का तो वही मिलने वाला है। माइनस वन पर वन से कम, वन से कम ये है, वो तो वहां पर जाना है, एक्स जगह वन से कम डाल देना है। कितना मिलेगा भाई, वन से कम डालोगे मतलब, मतलब वन से ही डालोगे तो कितना मिलेगा, वन से यहाँ पर एक्स जगह डालना है वन, तो वन बाई टू, तो वन बाई टू कितना आ गया देखो, दो में से दो एक गया, वन बाई टू आया, एक जीरो आया, एक नॉट इक्वल जीरो आया। इसका मतलब एक यहाँ से क्या बन रहा है, जीरो नहीं आती है, जीरो जब आ जाती है तो कंटिन्यूस होता है, तो ये भी जीरो आना चाहिए, नहीं आया मतलब डिस्क्रीट बन गया आधा, तो जब आधा डिस्क्रीट आधा कंटिन्यूस मतलब वो क्या हो गया, मिक्स्ड हो गया। बात समझ में, ये कैसा हो गया, मिक्स्ड हो गया। दूसरा चीज फंक्शन डिफाइन है इंटरवल पर, तो ये जो है कहीं ना कहीं मिक्स्ड हो गया, एक्स इज मिक्स्ड, ऐसे बस तय करना है मिक्स्ड रैंडम वेरिएबल। जब तक आपको पता नहीं कर पाओगे रैंडम वेरिएबल क्या है, कौन सा है, मिक्स है, कंटिन्यूअस है, डिस्क्रीट है, तब तक आपको सवाल बनाना मुश्किल होगा। मिक्स्ड रैंडम वेरिएबल समझ में आई। तो आगे अगर आपको सवाल तय करना है, अच्छे अच्छे सवाल को अगर आपको हैंडल करना है, तो पहले ये हैंडल करना सीख जाओ कि ये जो क्यूमुलेटिव डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन है वो किसके लिए है। रैंडम वेरिएबल आपको पता करना है कि वो डिस्क्रीट रैंडम वेरिएबल के लिए दिया हुआ है ये, कि कंटिन्यूअस के लिए दिया हुआ है, कि मिक्स्ड के लिए दिया हुआ है। जब तक ये पता नहीं करोगे मुश्किल है सॉल्व करना, ठीक है। तो ये पहले पता करना है आपको, ठीक है। अच्छा, अगर मैं बोलूं, अगर ऐसा बोलूं कि भाई इसकी probability बता दो कितनी होती है, देखो एक चीज और सिखा देता हूं इसी में। अगर आपको probability, इसको क्या बोलते हैं याद करो, इसको डेंसिटी फंक्शन बोलते हैं, ठीक है।
डेंसिटी फंक्शन बतानी हो, डेंसिटी फंक्शन, तो डेंसिटी फंक्शन किसके लिए, रेंज के लिए, जहां पर फंक्शन डिफाइन है वहां के लिए। तो डेंसिटी फंक्शन को स्मॉल एफ एक्स से डिनोट करते हैं, और स्मॉल एफ एक्स कोई और नहीं, डी अपॉन डी एक्स होता है कम्युलेटिव फंक्शन एक्स का, ये होता है। समझ में आई बात? तो ये जो आपने लाया है ना बेटा वन बाई टू, वो कुछ और नहीं, वो कैसे आया है, जहां पर फंक्शन डिफाइन है। तो फंक्शन कहाँ पर गिवन है, फंक्शन कहाँ पर है बोलो, तो फंक्शन दिख रहा है यहाँ पर है एक्स बाई टू, एक्स का डेरिवेटिव कितना होगा, यहाँ पर इसका डेरिवेटिव कितना होगा, डी अपॉन डी एक्स, और इसकी वैल्यू एक्स अपॉन टू। इस रेंज में, किस रेंज में, कहाँ से कहाँ तक के लिए, जीरो से लेके वन तक में। तो जीरो से लेके देखो दिख रहा है, यहाँ पर हम बोल सकते हैं x का मान less than equal to zero less than one तक के लिए। इसका आंसर कितना आने वाला है, वन बाई टू। तो यहीं से समझ में आ गया, जब आपका फंक्शन डिफाइन है किस रेंज में, जीरो से लेके less than equal x less than one तक के रेंज में, ये जो है डेंसिटी फंक्शन गिवन है, देखो वन बाई टू। तो ये जो है आधा कैसा हो जाता है आपका, कंटिन्यूअस भी हो जाता है, ठीक है। तो कंटिन्यूअस और डिस्क्रीट दोनों मिलके वो कैसे हो जाते हैं आपके जो है मिक्स रैंडम वेरिएबल बन जाता है। समझ में आई बात? अगर कभी भी डेंसिटी फंक्शन बोले कैलकुलेट करिए तो उस रेंज पर आपको कैसे निकालनी है, डेरिवेटिव कर देना उसका, उसका डेरिवेटिव करोगे तो इतना ही मिलेगा, बाकी का डेरिवेटिव जीरो होगा, क्योंकि ये दोनों कांस्टेंट है, जीरो का डेरिवेटिव जीरो, इसका भी डेरिवेटिव जीरो। तो वन से जीरो से छोटे के लिए जीरो, वन से बड़े के लिए जीरो, सिर्फ जीरो और वन के लिए दिया है वन बाई टू, ठीक है। तो ऐसा भी होता है। एग्जाम्पल नंबर टू, क्या अब आपको अगर मैं दे दूं तो अब आप बता पाओगे? ये इतने एग्जाम्पल से काफी है, अब आपको कैलकुलेट कर लोगे कि अभी भी दिक्कत है आप लोग को बता दो। अब दूं, बना पाओगे? यस या नो, जल्दी बताओ। एफ एक्स ओवर एक्स दे दिया हुआ है जीरो, ठीक है, यहाँ पर एक्स स्क्वायर दे दिया, यहाँ पर अगर मैं दे दूं थ्री बाई फोर वन, ये दे दिए, और रेंज दे रहा हूं एक्स का मान लेस देन जीरो, जीरो से छोटे के लिए, एक्स का मान less than equal zero less than one by two के लिए, वन बटा दो से बड़ा, एक्स लेस देन वन के लिए और ग्रेटर देन वन के लिए। तो सबसे पहले डिस्क्रीट पॉइंट बताओ कौन कौन सा होगा, और ऑल्सो ये भी फाइंड करना है। फाइंड करो probability वन बटा दो less than x less than one, इसके बीच की probability भी बतानी है। वन बटा दो से बड़ा एक्स का मान वन से छोटा भी होना चाहिए, ठीक है, इसकी probability बतानी है। और इसकी probability बताने के साथ साथ ये भी बताओ कि ये कौन सा है भाई, इसकी probability फाइंड करनी है। तो ये probability तभी फाइंड हो पाएगी, ध्यान से देखो, इसकी probability तभी फाइंड हो पाएगी जब आपको पता हो वही ये जो एक्स है वो रैंडम वेरिएबल कौन सा रैंडम वेरिएबल है, कंटिन्यूअस है कि डिस्क्रीट है। देखो अगर डिस्क्रीट होगा तो इसकी वैल्यू डायरेक्ट पॉइंट की निकल जाती है, इसके बीच F B minus F A कर देना है। अगर ये कंटिन्यूअस होगा तो बाय इंटीग्रेशन मेथड से जाना पड़ेगा, है ना। तो इसी वजह से मैंने कहा कि आपको ये पहले पता करना पड़ेगा कि भाई ये कौन सा रैंडम वेरिएबल है। जब तक रैंडम वेरिएबल नहीं पता होगा आप इसकी probability नहीं बता पाओगे। आप ये सोचोगे सर वन बाई टू से एक्स लेस देन वन बोल रहा है तो डायरेक्ट इसका इंटीग्रेशन कर दें, नहीं, यहाँ इक्वल है यहाँ इक्वल नहीं है, इसलिए ये यूज नहीं कर सकते। तो भाई अगर आप यूज करोगे तो एफ ऑफ वन बाई टू पर अलग से वैल्यू निकालनी पड़ेगी और वन बाई टू पर अलग से आपको निकालना पड़ेगा। तो इसीलिए मुझे आप लोग ये बताओ, इसमें मैं बोलूँ डिस्क्रीट पॉइंट कौन कौन से हैं तो आपका जवाब क्या आएगा? डिस्क्रीट पॉइंट बताओ कौन कौन से होंगे, किस पर हमको चेक करना चाहिए कि भैया इसकी probability कितनी होगी। डिस्क्रीट पॉइंट बताओ जल्दी से, जल्दी बताओ discrete point. Zero, one by two, one, very good, आप सही समझ रहे हो। तो जीरो दिख रहा है, वन बाई टू दिख रहा है और वन दिख रहा है। इन पॉइंटों पर ही जितने नंबर यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं उन पॉइंटों पर आपको पहले आपको probability निकाल के चेक करनी पड़ेगी और चेक करो सारे नंबर जीरो आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं। अगर नहीं आ रहा होगा तो फिर वो जो है आपका क्या बन जाएगा, मिक्स बन सकता है, ठीक है। तो जल्दी से पहले इतना ट्राई करो और जल्दी और मुझे बताओ, जीरो पर निकालो, वन पर निकालो और वन बाई टू पर निकालो।
किसी का आया बताओ भाई, जीरो पर probability किसी ने निकाली बताइए, बताओ भाई जीरो पर कितना आएगा, जल्दी बताओ। जीरो पर वन पर जल्दी जल्दी बताओ, जीरो पर वन पर कितना आया और वन बाई टू पर कितना आया। जब तक बताओगे नहीं तो नहीं आएगा। एक जन ने आंसर बता दिया है जीरो जीरो और zero one by two one by four, very good. जिसने भी बताया one zero one by two one by four, ये कौन है? अ, गौतम। गौतम ने सही जवाब दिया है कि उसने निकाल लिया है जीरो वन बाई टू और वन बाई फोर आ रहा है, वेरी गुड। तो इससे क्या सीखे, ये मिक्स है, कंटिन्यूअस है कि डिस्क्रीट है, बताओ। तो आप बताओ ये क्या होना चाहिए, डिस्क्रीट, कंटिन्यूअस या फिर मिक्स्ड।
चलिए वेरी गुड, ये जो है मिक्स्ड बन गया, ठीक है। चलिए जिन बच्चों से नहीं निकला है उनके लिए ये देख लीजिए। पहला पॉइंट क्या निकालेंगे, probability at x equal zero पर, ठीक है। इसका कैसे निकालना चाहिए, probability x less than equal zero और minus probability x less than zero, ठीक है। इसका मतलब f of x over zero के लिए minus f of x over zero से कम के लिए, तो जीरो पर और जीरो से कम पर, जीरो पर कहाँ है, ये इक्वल जीरो दिख रहा है, एक्स की जगह जीरो डाल दो, जीरो का स्क्वायर माइनस जीरो से कम के लिए जीरो है, तो कितना आया बच्चों यहाँ पर जीरो आ चुका, ठीक है, जीरो आ गया, ठीक है। दूसरा निकालते हैं capital F P probability x equal one by two पर चेक करेंगे। इसका मतलब probability निकालोगे एक्स का मान less than equal one by two के लिए, माइनस कर दो probability एक्स का मान वन बाई टू से छोटे के लिए, less than one by two, ठीक है। और चेक करो वन बाई टू पर, इसका मतलब क्या है, f x over one by two पर निकालना है, minus f x over one by two से कम के लिए निकालना है, कम को माइनस लिख देते हैं, ठीक है। F x one by two पर कितना है, वन बाई टू पर इक्वल ये दिख रहा है, तो कितना दिया हुआ है, थ्री बाई फोर दिया हुआ है, three by four minus one by two से छोटा, वन बाई टू से छोटा ये है, कितना है, वन बाई टू का स्क्वायर मतलब वन बाई फोर, ठीक है। समझ में आया ना, वन बाई टू डालना है एक्स की जगह, एक्स की जगह वन बाई टू डालोगे वन बाई फोर होगा, तीन में से एक गया दो बटा चार, दो बटा चार मतलब वन बटा दो हो गया। सबको आया समझ में? तो वन बाई टू पर भी हमने निकाल लिया। अब किसकी बारी, अब जो बारी है probability गेटिंग किसका, एक्स का मान इक्वल वन पर चेक करना है, तो ये नहीं निकलेगा, निकालने के लिए इसका मान एक्स का मान लेस देन और इक्वल वन के लिए निकालेंगे, माइनस करेंगे probability of x less than one, इसका मतलब function cumulative distribution function x equal one के लिए और minus probability cumulative distribution function किसके लिए, वन से छोटे के लिए, ठीक है। तो वन पर और वन से छोटा, वन पर कितना है भाई देख लो, वन पर इक्वल कहाँ पर ये लिखा हुआ है वन ही है, तो वन पर तो वन ही है, माइनस वन से छोटा, वन से छोटा कौन है, ऊपर वाला, और कितना है थ्री बाई फोर है, ये जो है थ्री बाई फोर, क्या आया भाई वन बाई फोर आया। तो ये जीरो है कहीं नहीं है, तो यहीं से समझ में आ गया कि ये कैसा है, मिक्स्ड है, ये कैसा है, एक्स कैसा है, एक्स is mixed, x कैसा है, मिक्स्ड रैंडम वेरिएबल है, ठीक है।
ठीक है, तो फिर क्या फाइंड करना है, probability ऑफ किसकी फाइंड करनी है, एक्स का मान जब मिक्स हो जाए तो लेस देन इक्वल वन, क्या था क्वेश्चन, वन बाई टू और वन के बीच का, ठीक है, तो वन बाई टू से बड़ा एक्स लेस देन वन, इसका probability कैलकुलेट करनी है। तो ये मैं सिखाया था जब मिक्सड होता है तो A less than B less than होता है तो इसकी probability कितनी हो, अब कहीं भी इक्वल, अब देखो इतने से ही फर्क पड़ जाता है, मिक्सड हो गया। अब आ जाओ टेबल में, जो आज का टेबल बनाया था इस टेबल में देख के देखो क्या सिखाया था, जब कंटिन्यूस हो और डिस्क्रीट हो, ठीक है, अच्छा कंटिन्यूस और डिस्क्रीट लिखा था, ठीक है, तो मिक्स्ड हो ना, तो मिक्स्ड के लिए मैं नहीं लिखाया था इसमें, तो मिक्स्ड के लिए क्या करोगे, तो मिक्स्ड के लिए यही कर दोगे, इसी की probability निकाल लोगे, ठीक है, जब मिक्स्ड होगा नहीं लिखा था, चलो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। इसका आंसर क्या आता है, एफ ऑफ बी, यानी कि F of one minus F of one by two पर निकालना, यही निकाल देना आपको, इक्वल कहीं नहीं है तो सीधा वन पर और वन बाई टू पर निकाल देना है। वन पर आंसर कितना है, तो वन पर हमने निकाला था कितना, वन का आंसर कितना था, थ्री बाई फोर था, और माइनस वन बाई टू पर, वन बाई टू पर कितना है देख लो, वन बाई टू पर इक्वल में ये है तो एक्स जगह थ्री बाई फोर कितना आएगा, उल्टा लिख दिया क्या, एफ ऑफ वन पर कितना है चेक करो, एफ ऑफ वन पर जो है ये इक्वल है वन, वन पर वन है, ठीक है, तो वन पर जो है आंसर कितना है वन है, और इसका आंसर थ्री बाई फोर है, कितना आएगा इसका आंसर, चार में से तीन है वन बाई फोर आएगा। क्लियर हुआ? एक मिनट, मिक्स के लिए जो है ये होता है एक्चुअल में फॉर्मूला, नहीं ठीक है, मिक्स के लिए लिखाया नहीं था ना, मिक्स के लिए ये होता है फॉर्मूला। फॉर्मूला पहले लिखा देता हूँ। सिंस अगर आपको probability कैलकुलेट करनी है किसके लिए, A less than X less than equal B का ही निकलता है, तो इसका आंसर क्या होता है, एफ ऑफ बी, ऐसे लिख लो, probability X less than equal, sorry less than, क्या निकालोगे, less than A less than X less than equals to B minus कर दोगे probability of X equal B, ये किसका निकलेगा, इसका निकल जाएगा। ध्यान से देखो, इसका probability कैलकुलेट करनी है तो इक्वल वे से माइनस कर दोगे, और इसका आंसर कितना होता है, F of B minus F A होता है इसका।
ठीक है, वन बाई फोर आएगा, ठीक है, वेरी गुड। तो यहाँ पर क्या होगा, मिक्स्ड है ना, तो मिक्स्ड के लिए क्या होता है, x का मान a से बड़ा b से छोटा होता है, इसकी probability निकालनी होगी तो क्या करेंगे, probability ऑफ, क्योंकि यहाँ पर b की probability अपने को निकली हुई है, b means यहाँ पर क्या है देखो, a, a का मान कितना है वन बटा दो less than x less than one, यही है। तो वन पर हमने कितना निकाला था, वन बाई फोर आई थी ना, जीरो तो था नहीं, तो यहाँ पर क्या बनेगा, इसका निकालेंगे तो जीरो ए से लेके बी तक का, यानी कि probability किसका निकालेंगे, इसको बोलते हैं F of B minus F of B बोलते हैं। तो आ, क्या बोलेंगे, F of B minus F of A, इसके हिसाब से क्या बनेगा, एफ ऑफ, चलो इसी में लिख देता हूँ अभी, F of B minus F of A और माइनस कर देना है probability एक्स इक्वल बी का, ठीक है। चलो ठीक है, एफ बी इसके हिसाब से बी कौन है, वन है, वन बाई टू, तो एफ ऑफ वन पर minus F of one by two पर, इतना निकालने के बाद माइनस करना पड़ेगा किसका, probability of x equal B का। तो एफ ऑफ वन कितना है, एफ ऑफ वन आपका वन है, है ना, थोड़ा सा देख लो, एफ ऑफ वन का मान वन है माइनस और एफ ऑफ वन बाई two का थ्री बाई फोर है, और माइनस करना है किसको, probability of x equal B की, बी के लिए कितनी है, वन बाई फोर है, ठीक है। तो ये कितना होगा, तीन में से क्या one by four minus one by four, कितना आएगा इसका आंसर, जीरो आएगा। समझ में आया, क्योंकि ये रूल होता है मिक्स्ड के लिए, ये मैं लिखाया नहीं था, ये रूल है मिक्स्ड के लिए, जब भी आपको ऐसा दिया हो तो ये फॉर्मूला फॉर्मूला लिखा देता हूँ मिक्स के लिए, फॉर मिक्स्ड के लिए, कि probability सिर्फ इसी का ही मालूम होता है, A less than x less than equal B, इसका ही आंसर होता है F of B minus F of A, ये होता है इसका। तो यहाँ पर मतलब अगर इक्वल नहीं है तो उसका ये नहीं निकलेगा, ध्यान देना। अगर यहाँ A less than x less than B है, इस वजह से अगर आपसे पूछेगा कि भैया, अगर आपसे बोल दे कि A less than x less than और एक लेस देन बी, इसका क्या होगा, तो कोई दिक्कत नहीं है, हम ये वाला निकाल लेंगे, फंक्शन के जगह probability होती है, ठीक है। तो probability कैलकुलेट कर लो किसका, ये A less than x less than equal B तक का निकाल के माइनस कर दो, उसमें probability ऑफ किसकी, x इक्वल बी का, ये ये चीजें ध्यान देना। क्लियर हुआ, समझ में आया? ये फॉर्मूला सबसे मेन है, ये याद रख लेना है, सिर्फ इसी का ही ये होता है। तो ये पूछेगा तो ये अलग से निकालना पड़ेगा। अच्छा तीसरा, अगर मैं बोलूँ probability निकालो A less than equal x less than B, इसका कैसे निकाले कोई बोलो, तो इसमें तो इक्वल नहीं है, इसका यूज करके ही करना है, तो क्या करना पड़ेगा, probability A less than x less than equal B करके माइनस यहाँ पर इक्वल कर दिया जाए, तो क्या करोगे, इसमें ए इक्वल नहीं होता है, तो ए इक्वल नहीं होता है तो मुझे ए का चाहिए, तो प्लस करना पड़ेगा probability किसका, एट एक्स इक्वल ए पर। कहानी समझ में आ गई?
तो जब ये, ये हमेशा मिक्स्ड के लिए ये याद रखना है, सिर्फ इसी का ही मान ये होता है, F of B minus F of A होता है मिक्स्ड के लिए। तो अगर इसके अलावा कहीं भी इक्वल उक्वल लगा रहा है या नहीं लगा रहा है तो उस हिसाब से अपने को प्लस माइनस करना पड़ेगा। आया समझ में? यस या नो, जल्दी बताओ, क्लियर हुआ? तो मिक्स के लिए मैंने फॉर्मूला लिख दिया है, मिक्स्ड के लिए जब भी रहेगा तो ये वाला यूज करना है आपको, ठीक है। और इसका यूज करके जो भी probability बोलेगा वो खा लो। तो पता कैसे करना है भाई, जब तक आप पता नहीं करोगे कि मिक्स्ड है तभी ना ये अप्लाई करोगे। तो आपको पहले पता करना पड़ेगा कि हमारा रैंडम वेरिएबल कौन सा है, मिक्स्ड है कि नहीं है, ठीक है। समझ में आ गया सबको? तो बताओ, आज की क्लास समझ में आ गई सभी को? चलिए ठीक है, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। चलिए तब तक के लिए bye bye and good night.